हेलो दोस्तों, मैं दयानंद और आप देख रहे हैं Rajasthan Electricals. तो आज की इस video में हम आपको ceiling light लगाना सिखाएंगे, किस प्रकार से इसको इंस्टॉलेशन करते हैं और एक ऐसी लाइट के बारे में बात करेंगे जो आप कॉन्सील्ड बॉक्स में भी लगा सकते हैं और बिना कॉन्सील्ड बॉक्स के भी पट्टियों की छत में भी आसानी से लगा सकते हैं। 2 In 1 ये लाइट आती है और बिल्कुल आसानी से ये आप लगा सकते हो, कहीं पर भी केसिंग कैपिंग वायरिंग में भी इसको आसानी से इंस्टॉल कर सकते हो। और ये लाइट जो होती है वो सरफेस में भी लग जाती है और कॉन्सील्ड बॉक्स में भी लग जाती है। तो चलिए video को शुरू करते हैं और आपको कंप्लीट जानकारी इसके बारे में देते हैं। तो देखिए ये जो लाइट है ये हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा लगने वाली लाइट है, जो कि हर मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाती है। और कुछ लाइटों का जो सरफेस लाइटें आती है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप परचेज करना चाहते हैं तो वहाँ से भी अच्छी अच्छी लाइटें आप परचेज कर सकते हैं। तो देखिए इसमें कुछ इस प्रकार का स्प्रिंग लगा रहता है जो कि कॉन्सील्ड बॉक्स में लगाने के लिए ये स्प्रिंग लगी हुई आती है, जो आप पहले से जानते हैं। जितनी भी कॉन्सील्ड लाइट आती है उसके साथ में कुछ इस प्रकार की स्प्रिंग भी लगी रहती है। तो इसमें भी ये स्प्रिंग साथ में ही लगी हुई आती है। यदि आपको इसका यूज करना है, कॉन्सील्ड बॉक्स में लगाना है तो इसको आसानी से लगा सकते हैं, बस कनेक्शन करना है और इन स्प्रिंग की सहायता से बिना किसी स्क्रू के आप आसानी से इस प्रकार से लगा सकते हैं। यदि आपको surface light की तरह इसको यूज करना है, केसिंग कैपिंग वायरिंग में लगाना है या फिर पट्टियों का जो छज्जा होता है या पट्टियों की छत होती है उसके अंदर आपको सीलिंग में लगानी है, तो इन सब की जो स्प्रिंगें लगी होती हैं इनको हटाना होता है और हटाने के बाद में स्क्रू और गिट्टी की सहायता से लगाना होता है। तो देखिए इसके नीचे का जो डिफ्यूज़र है ये आसानी से खुल जाता है। इसको ओपन करने के लिए आपको थोड़ा सा राउंड घुमाना पड़ेगा और ये आसानी से देखिए इस प्रकार के लॉक बने होते हैं, यह लॉक यहाँ पर बने रहते हैं और इसको घुमाने एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो ये आसानी से ओपन हो जाता है। और ओपन होने के बाद में ये जो ऊपर स्प्रिंग लगी रहती है इसको आपको हटा देना है। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ से दबाना है और दबाकर आप आसानी से हटा दीजिए। दोनों स्प्रिंगों को इस प्रकार से हटा सकते हैं। तो देखिए ये कुछ कॉन्सील्ड बॉक्स में लगाने के लिए स्प्रिंग यहाँ पर दी हुई होती है और कॉन्सील्ड बॉक्स में इसको किस प्रकार से फिक्स करते हैं इसका भी video जल्दी आ जाएगा यदि आप कमेंट करते हैं तो। तो देखिए यहाँ पर स्क्रू लगाने के दो होल दिए रहते हैं अलग से, तो ये फैसिलिटी सिर्फ इस लाइट के अंदर मिलती है जो कि 2 In 1 आती है, यानी कि दोनों के अंदर ही फिक्स हो जाती है और सबसे ज़्यादा राजस्थान के अंदर सबसे ज़्यादा यही लाइट लगाई जाती है। तो कुछ इस प्रकार से देखिए यहाँ पर ये वापस फिक्स भी हो जाता है, इसका जो ऊपर का डिफ्यूज़र होता है तो इसको यहाँ पर लगाना है। तो यहाँ पर देखिए किसी प्रकार का कोई भी कॉन्सील्ड बॉक्स नहीं लगा है, सीधे ही बैंड को ड्रॉप कर दिया गया है क्योंकि ये छज्जा जो है ये पट्टियों से बना है तो इसमें कॉन्सील्ड बॉक्स नहीं लग सकता है। तो कुछ इस प्रकार से आपको रखना है लाइट को और यहाँ पर मार्किंग कर लेना है जहाँ पर भी जो स्क्रू लगाने के होल दिए रहते थे रहते हैं, उसमें आपको देखिए टेस्टर या किसी भी मार्कर की सहायता से आपको यहाँ पर दो मार्क कर लेने हैं। तो कुछ इस प्रकार से हमने मार्किंग किया है और उसके बाद में ड्रिल या हैमर मशीन लेना है, उसमें छः एम एम का बिट डालना है और जितना गिट्टी है, गिट्टी का साइज़ है यानी एक से डेढ़ इंच आप ब्लैक स्क्रू लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो उस छज्जे की मोटाई होती है उसके हिसाब से आप स्क्रू सेलेक्ट करें। और देखिए कुछ इस प्रकार का छः एम एम का बिट हमने ले रखा है और कुछ इस प्रकार से जितना हमारा गिट्टी है उतना होल करना है। यदि गिट्टी ज़्यादा बड़ा है तो होल आपको कम ही करना है, जो एक्स्ट्रा गिट्टी है वो बाहर से आपको कट कर देना है, तो उससे भी काम आपका हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मार्किंग जहाँ पर की है वहाँ पर हम होल निकाल रहे हैं, दो होल इसमें निकालने पड़ते हैं। यदि आप एक होल निकालते हैं तो भी ये अच्छा अच्छे से टाइट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ कुछ लाइटें होती हैं जो एक साइड से टाइट नहीं होती है, तो उसके लिए आप दो होल निकाल लेते हैं, उस तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो होल निकालने के बाद में आपको गिट्टी लेना है, जो गिट्टी आती है पीवीसी की इसी साइज़ की, जिस साइज़ का बिट लिया है उसी साइज़ का आपको गिट्टी लेना है। और कुछ लाइटों के साथ में मिल जाता है लेकिन उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती है, तो अलग से आप गिट्टी परचेज करके लगा दें। तो देखिए कुछ इस प्रकार से हम लगा हमने लगा दी है। और एक गिट्टी जो कुछ बाहर रह रह रहा है, तो जो गिट्टी बाहर रह जाता है उसको इस प्रकार से देखिए पेचकस या किसी भी सहायता से आप काट सकते हैं आसानी से। तो कुछ इस प्रकार से अच्छे से हो जाता है। उसके बाद में ये पाइप वगैरह जो ऊपर कंड्यूट लगा रहता है वो आपको देखना है कहीं लाइट के ऊपर अटैच तो नहीं हो रहा है, तो उसको भी आपको कट कर लेना है। और कोई भी मटेरियल बाहर की तरफ लटका नहीं होना चाहिए, वरना लाइट ऊपर उठी हुई नज़र आएगी, तो उसको भी आपको बराबर कर लेना है अच्छे से सब। उसके बाद में क्या करना है आपको, ये वायर जो है ऊपर का पीवीसी हटा लेना है। और हटाने के बाद में जो ये कट न्यूट्रल आपको दिखाई दे रहा है, एक वायर इसके अंदर लगा देना है। ये न्यूट्रल यहाँ से आगे की लाइटों के लिए भी गया हुआ है, क्योंकि न्यूट्रल एक ही डालते हैं सभी लाइटों का, जो कट न्यूट्रल बोलते हैं। और ये जो एक अलग वायर दिखाई दे रहा है ये हाफ वायर है। एक लाइट का आप एक हाफ वायर भी ले सकते हैं या फिर दो या तीन लाइटों का भी एक साथ ले सकते हैं। एक हाफ वायर एक ही स्विच से दो या तीन लाइटें ऑन ऑफ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जैसा डिमांड होता है वैसा काम होता है। क्योंकि छज्जे की लाइटें जो है वो कलरफुल लाइटें होती हैं, तो सारी लाइटें एक साथ ही जलाते हैं, ऐसा नहीं है कि अलग-अलग एक लाइट ही जला कर रखें। तो इसमें दो तीन या चार लाइटों का एक साथ कनेक्शन देते हैं तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप दे सकते हैं। और इसके ऊपर आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि टेप अच्छे से लगाना है, टेप में कोई भी लापरवाही नहीं करना है, अच्छे से टेप को लगा देना है। और टेप लगाने के बाद में जो दो जॉइंट होते हैं वो दोनों जॉइंटों को अलग-अलग कंड्यूट के अंदर आपको अलग-अलग डाल देना है, एक साथ नहीं करना है। तो इसमें कभी भी कोई भी किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। और उसके बाद में कोई भी सवाल सुझाव होता है आप कमेंट करके बता सकते हैं, आपको रिप्लाई सौ प्रतिशत मिलेगा। यदि चैनल पर पहली बार है तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की नॉलेजेबल वीडियो यहाँ पर आती रहती हैं।
और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी से कर दें। तो इस प्रकार से देखिए जो कंड्यूट वगैरह बाहर निकला रहता है, जो अधिक होता है वो लाइट में लगाने में दिक्कत करता है, तो उसको इस प्रकार से कट कर सकते हैं। और जो भी मटेरियल नीचे लटका हुआ नहीं रहना चाहिए, वरना ये लाइट ऊपर उठी हुई नज़र आती है। तो कुछ इस प्रकार से बिल्कुल सेट करके आपको लगाना होता है। उसके बाद में दो ब्लैक स्क्रू आपको लेने हैं जो कि एक से डेढ़ इंच के होते हैं। वो जिस प्रकार की आपकी ज़रूरत है उस हिसाब से आप ले सकते हैं, जितना आसानी से लग जाए उस हिसाब से आपको लेना है। तो देखिए इस प्रकार से एक स्क्रू लिया है और इस प्रकार से स्क्रू ड्राइवर की सहायता से इस प्रकार से आसानी से लगा सकते हैं, क्योंकि ब्लैक स्क्रू होते हैं वो लगाने में बिल्कुल आसान होते हैं, तो वही उसी का यूज़ करना चाहिए ताकि आपका काम भी फास्ट हो सके। तो कुछ इस प्रकार से देखिए ब्लैक स्क्रू हमने लगा दिए हैं और लगाने के बाद में इसके ऊपर नीचे का जो डिफ्यूज़र होता है वो आपको लगा देना है। और लगाने के बाद में आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये लाइट कॉन्सील्ड बॉक्स में लगा है या फिर सीधा ही सरफेस में लगा है। तो कुछ इस प्रकार से अब लगाने के बाद में आपको नहीं पता चल रहा होगा कि ये कॉन्सील्ड बॉक्स में लगता है तो भी ऐसा ही दिखाई देता है और बिना कॉन्सील्ड बॉक्स के लगाते हैं तो भी ऐसा ही दिखाई देता है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इस लाइट को आप कहीं पर भी लगा सकते हैं। और कुछ इस प्रकार से ये जो लाइट है वो अलग-अलग कलर के अंदर आती है, जैसा आप चाहें उस कलर के अंदर आप ले सकते हैं। दो ब्लैक स्क्रू यहाँ पर लगा दिए हैं देखिए, और लगाने के बाद में देखिए आपके सामने ही लगाया है, बिना कॉन्सील्ड बॉक्स के ये लग सकता है। उसके बाद में इसके नीचे का जो डिफ्यूज़र है वो हम लगा देते हैं और लगाने के बाद में इसको इन सभी लाइटों को जलाने के बाद में कैसा लुक आता है वो भी वीडियो के लास्ट में देखने को आपको मिलेगा, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो देखिए कुछ इस प्रकार से नज़र आता है डिफ्यूज़र लगाने के बाद में। तो देखिए कुछ लाइटें हमने लगा दी, कुछ लाइटें बाकी है और कुछ हमने लगा दी हैं। इसके ऊपर भी छज्जा है, उसके अंदर भी देखिए लाइटें हमने कलर के हिसाब से लगाई है, सारी लाइटें कलरफुल है। और कुछ इस प्रकार से देखिए हमने कॉम्बिनेशन बना के लगाया है। तो कुछ इस प्रकार से नज़र आती है। देखिए लाइटें जब जलाते हैं तो कुछ इस प्रकार से नज़र आती है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताएं। चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब अभी से कर लें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, इस, इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियो के अंदर मिलते हैं। तो तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।